चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी
ॐ नमः शिवाय। जैसा कि आप सभी जानते हैं, होली का जो पावन त्यौहार है वो आने वाला है और आप देख सकते हैं कि बहुत सारी आपको होली पे vashikaran करने की वीडियोस मिलेंगी ऑनलाइन, और कुछ वीडियो ऐसी होंगी जो समझ में नहीं आएंगी, कुछ ऐसी होंगी जो समझ में आएंगी, कुछ होंगी जो काम करेंगी, कुछ होंगी जो नहीं करेंगी। तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप जो भी कोई वीडियो देखें, आजमाएं, उससे पहले अपनी जो सुरक्षा है उसे कर लीजिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि असर उल्टा हो जाता है। जैसा कि हम बताते हैं, तो अपना देह रक्षा एक मंत्र होता है, उसको आप इंटरनेट पर सर्च करिए, हमसे मत पूछिए, क्योंकि इतना समय नहीं होता कि हम आपको सारी चीज़ें बता सकें। देह रक्षा मंत्र होता है, आप उसको भी इस्तेमाल करके अपनी प्रोटेक्शन कर सकते हैं, या जहाँ से भी आप कोई भी प्रयोग करते हैं उससे पहले उसकी सावधानियाँ पढ़ें, क्योंकि सावधानी में ही बहुत ज़रूरी है, सावधानी उसी में भलाई है। और क्योंकि होली का त्यौहार आ रहा है तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है होली पे vashikaran करने की। मैं आपको एक और ज़बरदस्त upay बताता हूँ और ये बिल्कुल सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना। आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको सिर्फ इतना करना है कि जिसको भी आप पसंद करते हैं उनकी पसंद का आपको रंग लेना है और उस रंग के अंदर लाल रंग मिला देना है। ज़्यादा नहीं लेना, थोड़ा सा आप दो चुटकी ले सकते हैं और उसमें शहद की दो तीन बूंदें मिला दीजिए, जिससे कि वो थोड़ा लिक्विड टाइप में हो जाए। ऐसा करने के बाद आपको उसका टीका लगाना है उस व्यक्ति के जो भी आपको पसंद है या जिसको भी आप vashikaran करना चाहते हैं। और टीका लगाते वक्त आप मन में मंत्र बोल सकते हैं। मंत्र बहुत ही अचूक है और ये शाबर मंत्र है। कहते हैं शाबर मंत्र ही एक ऐसे मंत्र हैं जो कील किए हुए नहीं होते और तुरंत असर दिखाते हैं। तो इस मंत्र का आप प्रयोग करिए और उसके बाद आप रिजल्ट देखिए, आप हैरान हो जाएंगे। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि ग्रुप हमारा फुल हो चुका है, तो उसमें अभी ऐड होना बहुत ही बहुत ही मुश्किल हो गया है, लेकिन जैसे ही जगह मिलती है आप लोगों को ऐड कर लिया जाएगा। आप सिर्फ कमेंट में अपना नाम दे सकते हैं जो भी ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं। और मंत्र इस प्रकार है, इसको ध्यान से आप देख लीजिए और सुन लीजिए। मंत्र बड़े ही ध्यानपूर्वक सुनिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम कामदेवाय च मम पुरुषम वशम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र को ध्यानपूर्वक सुनिए दोबारा से और इसको लिख भी सकते हैं। मंत्र इस प्रकार है: ओम कामदेवाय च मम पुरुषम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। 21 बार इस मंत्र का आपको जाप करना है। जाप होने के बाद ये मंत्र जो है इसका आपको तिलक लगा देना है, मतलब तिलक लगाने से पहले जाप करना है। उसके बाद जब आपके 21 बार जाप हो जाए उसके बाद ये टीका लगा दीजिए। आप किसी भी प्रकार से लगा सकते हैं। और अगर ये होली के दिन लगाया जाता है तो बहुत ही ज़्यादा कमाल के असर दिखाता है। ये बिल्कुल तुरंत, कभी-कभी तो बिल्कुल लगाते ही काम कर जाता है। आपको ये लगाना है और उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना। अब अपने दिनचर्या में आ सकते हैं, कोई ऐसी इसमें बाउंडेशन नहीं है कि आपको ये नहीं करना। आप नॉर्मल तरीके से रह सकते हैं और ये अपना काम अपने आप करेगा। आपका काम सिर्फ तिलक लगाने तक का है। आपने तिलक लगा दिया, उसके बाद आप फ्री हैं। तो इस उपाय को करिए और आप मुझे बताइए आपको कैसे रिजल्ट्स आए, ताकि मैं फिर आपके लिए और अच्छी वीडियो बना के लेके आ सकूँ। और एक साध्वी ने मुझे यहाँ पे कमेंट में बताया है मैसेज के ज़रिए कि आप मोटिवेशनल वीडियो बनाइए जिसमें ज़िंदगी से जुड़ी हुई कुछ बातें हों, क्योंकि आजकल जो लोग हैं वो अपने धर्म को भूलते जा रहे हैं और कुछ ऐसा बनाइए जिसमें लोगों का ध्यान दोबारा से आप अपने धर्म की तरफ जाए, अपने जो आदि सनातन देवी देवता धर्म है उसमें दोबारा से वो उसकी तरफ अग्रसर हों, क्योंकि पश्चिमी सभ्यता में सभी लोग आजकल इतना ज़्यादा डूब चुके हैं कि वो अपने धर्म को पूरी तरह से भूलते जा रहे हैं। तो मैं इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं उससे पहले चाहता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं या किसी भी प्रकार के आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। अगर मुझे आपका कमेंट अच्छा लगा या मुझे लगा कि इस पर वीडियो बनाई जाए तो मैं ज़रूर बनाऊँगा वीडियो। और अंत में सिर्फ इतना कहूँगा कि भगवान पे भरोसा रखो, क्योंकि अगर उसको छोड़कर कहीं और दिल लगाया तो अंत में पछताना पड़ेगा। ओम नमः शिवाय।